पिछले साल रामकथा के फिल्मी संस्करण आदि पुरुष देखकर मायूस हुए राम भक्तों के लिए इस साल के पहले महीने में ही रिलीज हुई है फिल्म हनुमान। आदि पुरुष के 600 करोड़ रुपए के बजट के मुकाबले इसका पाँच फीसदी बजट भी नहीं है हनुमान का। लेकिन कंप्यूटर ग्राफिक्स, स्पेशल इफेक्ट्स, कहानी, संवादों और संगीत में ये फिल्म उससे कहीं बेहतर है। ये कहानी है हनुमान की जन्मस्थली अंजनाद्री की, जहां इंद्र के वज्र के प्रहार से हनुमान की ठुड्डी से गिरी रक्त की एक बूंद नदी की तलहटी में खुली सीप के भीतर जाकर रुद्रमणि बन चुकी है। ये रुद्रमणि जब अंजनाद्री गांव के एक टप्पेबाज छोकरे को मिलती है तो क्या कुछ गुल खिलते हैं, इसी की कहानी है फिल्म हनुमान। युवा निर्देशक प्रशांत वर्मा ने इस फिल्म में इसकी सीक्वल जय हनुमान की भी ऐलान किया है, जो अगले साल रिलीज होगी। फिल्म हनुमान के टीजर ने बीते साल इंटरनेट पर खूब सनसनी जगाई थी। फिल्म का ट्रेलर भी उत्सुकता जगाने वाला रहा। लेकिन बाल कलाकार के रूप में अपनी अभिनय यात्रा शुरू करने वाले तेजा सज्जा को लेकर दर्शकों के मिश्रित भाव ही रहे। अब फिल्म सिनेमाघरों में पहुंच चुकी है और इसकी समीक्षा में आगे बढ़ने से पहले ही ये बता देना जरूरी है कि ये फिल्म एक संपूर्ण पारिवारिक मनोरंजन चित्र है। बच्चों के साथ इसे सिनेमाघरों में देखा जा सकता है। ये फिल्म भारतीय सिनेमा के एक नए सुपरमैन की ऐसी कहानी है जिसमें विलेन भी सुपरमैन बनना चाहता है और उसका साथी बात बात में शजाम भी बोलता रहता है। फिल्म की अंतर्धारा एक प्रेम कहानी है और दक्षिण में एक ऐसे काल्पनिक गांव अंजनाद्री में घटती है जिसके पास बहती नदी के दूसरे छोरे पर हनुमान की एक विशाल मूर्ति गांव को देखती सी दिखती है। फिल्म हनुमान शुरू होती है बैंक डकैती की एक वारदात से, जिसे रोकने के लिए काले कपड़ों वाला एक सुपरमैन माइकल प्रकट होता है। उसने तकनीक के सहारे शक्तियां पाई हैं। उसका जोड़ीदार सिरी उसे सुपरमैन एम बनाने में मदद कर रहा है। और कहीं दूर एक गांव में एक लड़का अपनी गुलेल से पेड़ों पर उछलकूद करते बंदर से कंपटीशन कर रहा है। घर उसकी बड़ी बहन चला रही है जो हर शादी से इसलिए इनकार करती रहती है क्योंकि उसे अपने भाई की बहुत फिक्र है। भाई उसका हथहल्का है। बचपन से वह जिसे प्रेम करता आया है, वह युवती डॉक्टरी की पढ़ाई करके गांव लौटी है और अपने इस प्रेमी से अनजान है। एक घनघोर रात को अपनी इस प्रेमिका को डकैतों से बचाने के प्रयास में जब वह मरणासन हालत में नदी में फेंका जाता है तो तलहटी में उसे मिलती है रुद्रमणि। रुद्रमणि की रक्षा त्रेता युग से विभीषण करते आए हैं। इस मणि में देवों और असुरों के भीषण संग्राम की गाथा है और इसे पाने के लिए माइकल हर जतन करता है। कहानी एक ऐसे रोचक मोड़ पर आकर थमती है, जहां भविष्य के अनिष्ट की आशंकाएं इसकी सीक्वल का आधार बनाती हैं।
Hanuman movie का बजट 25 करोड़ है और अभी तक यह मूवी 100 करोड़ से ऊपर की कमाई कर चुकी है। ऐसे ही चलती रही टू 300 करोड़ से भी ऊपर जेगा इसका कलेक्शन।